जी हाँ दोस्तों, थंबनेल पर आपने सही पढ़ा है। अगर आपने अपना pan card अपने आधार कार्ड से लिंक कराया तो आपका बैंक अकाउंट खाली हो सकता है। वो कैसे, आगे इस वीडियो में आप जानेंगे। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस कीजिए बेल बटन को, ताकि फ्यूचर में ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस का अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। दोस्तों, वैसे तो भारत सरकार ने pan card को आधार कार्ड से लिंक करने की आखिरी तारीख 31 मार्च 2023 रखी है और अगर आप अपने pan card को आधार से लिंक नहीं कराते हैं तो 1 अप्रैल से आपका pan card इनवैलिड हो जाएगा। 31 मार्च 2023 तक इस काम को करने के लिए आपको एक हजार रुपए की पेनल्टी फी पे करनी होगी। इस पेनल्टी फी को बचाने का लालच देकर स्कैमर्स फायदा उठा रहे हैं और लोगों के साथ फ्रॉड हो रहा है। स्कैमर बैंक्स के नाम से आपको कुछ इस तरह से मैसेज भेज रहे हैं, जिसमें बोला जाता है कि आपका बैंक अकाउंट या फिर नेट बैंकिंग को ब्लॉक कर दिया जाएगा अगर आप अपने pan card को आधार से लिंक नहीं करते हैं। और मैसेज में आपको एक वेबसाइट का लिंक भी दिया जाएगा और आपको बोला जाएगा कि आप अपने pan card को आधार कार्ड से इस लिंक पर क्लिक करके फ्री में लिंक कर सकते हैं। और बहुत सारे लोग एक हजार रुपए के लालच के चक्कर में अपना बैंक अकाउंट खाली करा रहे हैं। वो लोग जैसे ही उस लिंक पर क्लिक करते हैं और अपनी डिटेल्स को भरते हैं, उनका बैंक अकाउंट खाली हो जाता है। इसको लेकर के एचडीएफसी बैंक ने ट्वीट भी किया है और अपने कस्टमर्स को बताया है कि ऐसे लिंक पर क्लिक ना करें। अगर आपको अपने pan card को आधार कार्ड से लिंक कराना है तो इस काम को केवल इनकम टैक्स की वेबसाइट पर ही करें। तो दोस्तों, सावधान रहिए और सतर्क रहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपकी फैमिली और फ्रेंड्स इस बात से सतर्क हो जाएं। अगली वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे। All the best.